नमस्ते ऐस्ट्रेलिया ऐस्ट्रेलिया के प्रदान मंत्री और मेरे प्रियम मित्र इस एक्सलेंशी अलबनेजी ऑस्ट्रेलिया के पुर्वा प्रदान मंत्री इस एक्सलेंशी स्कॉट मौरिशन न्यू शाउथ वेल्च के प्रिमियर क्रिस मिन्स प्रिमिन्स्ट्र पैनी वंग प्रिमिन्स्ट्र मिन्स्ट्र मिशल रॉलेंग अनर्जी मिन्स्ट्र क्रिस बावन लीडर अप अपोजिशन पीटा डटन आसिस्टंट फोरेंड मिनिस्टर टीम वाट्स न्यू साउथ वेल्च के उपस्तित मंत्री मंडल के सभी आदर्णिय सज़स्या पैरा माटा से सांसा सज़स्या डॉक्टर एंड्रीू चाल्टन यहां उपस्तित आस्ट्रेलिया के सभी सांसत सदस्या मेयर डिप्टी मेयर काउंसिलर्ज और आस्ट्रेलिया में रह रहे प्रवासी भार्तियर जो आज इतनी विशाल संध्या में उपस्तित हुए हैं आप सब को मेरा नमस्कार अविशोड आप प्रॉड यहां रहे that we are meeting here on today. I pay my respects to the renders past, present and emerging. I also celebrate all First Nations people who may be with us today. Friends, when I came to 2014, I had one thing to do with you, the fact was that you have आईअईउगार्ण। तो लिजीए, यहां सिड्डी में, इस एना में, मैं फिर हाजिर हूँ। और मैं अकेला नहीं आया हूँ प्रदान मंत्री अल्वेनीजी भी मेरे साथ आये हैं Mr. Prime Minister अपने बहुत व्यस्तकारकम में से हम सभी के लिए आपने समय निकाला है ये हम भारतियों के प्रती आपके स्नेह को दर्साता है आपने जो अभी कहा वो दिखाता है कि आस्ट्रेलिया के मन में भारत के प्रती कितना प्रेम है इसी वर्ष मुझे प्रधान मंत्री जी का भारत की धर्ती पर अम्दाबाद में स्वागत करने का अउसर मिला थे आज उन्होंने हाँ लीटल इंडिया के फाउंडेशन स्टोर को अन्विल करने में मेरा साथ दिया है मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं थेंक यू मा फ्रेंड एंथनी ये लीटल इंडिया आस्ट्रेलिया के विकास में भारतिय समुदाय के योगदान का भी एक रेकनिशन है मैं न्यू साउथ वेल्ज के प्रिमियर पैरामाटा शहर के मेर डेपुटी मेर और काउंसिलर्स को इस विशेश सन्मान के लिए धन्यवाद देना चाहता हूं साथ क्यों मुझे खुछी है कि न्यू साउथ वेल्ज में प्रवासी भारतिय समुदाय से कई लोग सार्वजनिक जीवन में सक्रिय भागिदारी कर रहे हैं अपनी पहचान बना रहे हैं वर्तमान न्यू साउथ वेल्ज की सरकार में डेपुटी प्रीमियर प्रूवकार ट्रेजरर डेनियल मुखी बड़ा कंट्रिबिशन कर रहे हैं और कल ही कल ही बाई समीर पंडे पैरा माटा के लौड मेर चुने गए हैं मैं सब का अभिनंदन करता हूँ बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आज जब पैरा माटा में यह सब हो रहा है तभी यह जानकारी भी आई है कि पस्चीमी ऑस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में भारतिय सैनीक नईयन सीज सैलानी के नाम पर सैलानी एवेन्यू बनाया गया है उन्होंने पहले विश्व युद्ध में आउस्ट्रेलिया की फोच के लिए लड़ते हुए बीद गती प्राप्त की थी इस सम्मान के लिए मैं पस्चीमी ऑस्ट्रेलिया के नेत्रुत्व का आदर पुर्वक अभिननन करता हूँ सात्यों एक समय था जब कहा जाता था कि भारत ऑस्ट्रेलिया के समंदों को थ्री सीट डिफाइन करते हैं कि ऐसा पहले कहा जाता हूँ कि कौन से थ्री सी हैं कॉमन वेल्ट क्रिकेट और करी इसके बाद कहा गया कि भारत ऑस्ट्रेलिया के समंदों थ्री डी पराधारित है डिमोक्रेसी दाइस्फोरा और दोस्ती कुछ लोगों ने ये भी कहा कि भारत ऑस्ट्रेलिया के समंदों थ्री इपराधारित है एनरजी, एकोनामी और एजुकेशन आने कभी सी, कभी डी, कभी ई अलग-अलग कालगंड में ये बात संभवतह सही भी रही है लेकिन भारत और आस्ट्रेलिया के एतियासिक समंदों का विस्तार इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है और जानते हैं इन सारे समंदों का सबसे बड़ा आधार क्या है जानते हैं जी नहीं सबसे बड़ा आधार है मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट इन मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट सिरफ भारत ऑस्ट्रेलिया के डिप्लोमेटिक दिस्तों से विक्सित नहीं हुआ है इसकी असली वज़ा है इसकी असली ताकत है आप आस्ट्रेलिया में रहने वाले हर एक भारतिया आप उसके असली ताकत है इसकी असली वज़ा है आस्ट्रेलिया के धाई करोर से जादा सिटिजन्स साथियों हमारे बीच बाउगलिक दूरी जरूर है लेकिन हिंद महासागर हमें आपस में जोडता है हमारी जीवन शैलिया बले अलग अलग हो लेकिन अब योगा ये भी हमें जोडता है क्रिकेट से तो हम ना जाने कब से जुड़े हुए है लेकिन अब टेनीस और फिलमे भी हमें जोड रही है हमारे यहां खाना बनाने का तरीका भले अलग अलग है लेकिन अब मास्टर शेव हमें जोडता है हमारे यहां परवत योहार भले अलग अलग मनाये जाते हैं लेकिन हम जुड़े हुए हैं दिवाली की रोनक से बैसाखी के जस्त से हमारे यहां बाशाए भले अलग अलग बोली जाती हो लेकिन हम जुड़े हुए हैं मल्यालम, तमील, तेलुग, पंजाबी, हिंदी बाशाए पढ़ाने वाले इतने सारे स्कुलों से साथियों आस्ट्रेलिया के लोग यहां की निवासी इतने विशाल रदे के हैं दिल के इतने अच्छे और सच्चे हैं की भारत की इस विविद्धा को खुले दिल से स्विकारते हैं और यही वज़ा है की पैरा माटा स्क्वाइर किसी के लिए परमात्मा चौक बन जाता है विग्रम स्ट्रीट भी विग्रम स्ट्रीट के रुप में मशूर हो जाती है और हैरी स्पार्क कई लोगों के लिए हरी स्पार्क हो जाता है वैसे मैंने सुना है के हैरी स्पार्क में चटकाज की चाट जैपूर स्वीर्ज की जलेबी उसका तो कोई जवाबी नहीं है मेरी आप सबसे रिक्वेस है आप लोग कभी मेरे मित्र पी एम एल मेंडी जी को भी वहाँ जुरूर ले जाईएगा और साथियों जब खाने की बाद चली है और चाट की बाद चली है तो लखनव का नाम आना भी स्वाभावी की है मैंने सुना है सिटनी के पास लखनव नाम की जगह भी है लेकिन मुझे पता नहीं वहाँ भी चाट मिलती है क्या अज़ा यहाँ भी तो साथ दिल्ली के पास वाले लखनों के लोग होंगे ही होंगे है क्या वाँ वाँ कई दिल्ली स्ट्रीट बॉम्बे स्ट्रीट कश्मी रेवन्यू मालावा रेवन्यू जैसी कितनी ही सडके यहाँ आस्ट्रेलिया में आपको भारत से जोड़े रखती है मुझे बताया गया कि अब तो ग्रेटर सिट्डी में इंडिया परेड भी शुरू होने जा रही है मुझे जानकर भी बहुत अच्छा लगा कि हाँ आप सबने आज़ादी का अमरुत महुत्सवी बहुत दुमदाम से मनाया है यहां की कई सारी सिटी काउंसिल्ट में बहुत सारे कारकम किये गए हैं सिट्नी आपेरा हाउस जब तिरंगे की रोशनी से सराबोर हुआ तो यहां हर भारतिय का दिल खुश हो गया हिंदुस्तान में भी जैजेकार हो रहा था और इसके लिए मैं न्यू साउथ वेल्ज गवर्मेंट का विशेश तोर पर आभार व्यक्त करता हूँ साथियों हमारे क्रिकेट के रिस्तों को भी 75 वर्ष पूरे हो गए क्रिकेट की फिल पर मुकावला जितना रोचक होता है उतनी ही गहरी आप दफिल्ड अमारी दोस्ती है इस बार तो आस्ट्रेलिया की अनेक विमेंट क्रिकेट प्लेयर की पहली बार भारत में आईपियाल खेलने आई थी और साथियों ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ सुख के ही साथी है अच्छा दोस्त तो सुख का तो साथी होता है दुख का भी साथी होता है पिछले साथ जब महान शैन बॉन का निदन हुआ तो आस्ट्रेलिया के साथ कोटी कोटी भारतियों ने भी शोक मनाया यह ऐसा था जैसे हमने अपना कोई खो दिया है साथियों आप सभी यहां आस्ट्रेलिया में है यहां के विकास को देख रहे हैं आप सभी का एक सपना रहा है कि हमारा भारत भी विक्सित राष्ट बने है ना आपका सपना है ना आपका सपना है ना आपका सपना जो सपना आपके दिल में है वो सपना मेरे दिल में दिया है यह मेरा भी सपना है एक सो चालिस करोर भारतियों का सपना है साथियों भारत के पास सामर्थ की कमी नहीं है भारत के पास संसाधनों की कमी भी नहीं है आज दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे यूँआ टैलेंट फैक्टरी जिस देश में हैं वो है वो है सही जवाब दे रहे हैं आप वो है इंडिया मैं ये बात फिर दोहरा रहा हूँ आज दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे यूँआ टैलेंट फैक्टरी जिस देश में हैं वो है वो है वो है और अब मैं आपके सामने ऐसे ही कुछ पैस रखूंगा और आप से सही उत्तर जानना चाहूंगा ठीक है रेडी कोरोना की इस ग्लोबल पैंडेमिक में जिस देश ने दुनिया का सबसे तेश वैक्सिनेशन प्रोग्रेम चलाया वो देश है वो देश है वो देश है आज जो देश दुनिया की फास्टेश ग्रोइंग लार्ज एकोनामी है वो है वो है वो है आज जो देश स्मार्टफोन डेटा कंजूमर है वो देश है वो देश है आज जो देश fintech adoption rate में नमबर वन है वो देश है वो देश है आज जो देश मिल्क प्रोडक्शन के मामले में दुनिया में नमबर वन है वो देश है आज जो देश इंटरनेट यूजर्स की संख्या में दुनिया में नमबर दो पर है वो है वो है आज जो देश दुनिया का second largest mobile manufacturer है वो है वो देश है वो देश है आज जो देश rice, wheat, sugar can production के मामले में दुनिया में नमबर दो पर है वो है वो है आज जो देश फ्रूट और वेजिटेबल प्रोड़क्शन में दुनिया में नमबर दो पर है पिल मारकेट जिस देश में है वो देश है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सिविल एविएशन मारकेट जिस देश में है वो देश है और अब जो देश अगले पचीज साल में विक्सित होने के लक्ष के साथ आगे बढ़ रहा है वो देश है वो देश है साथियों आज आएम एप भारक को ग्लोबल एकोनमिक का ब्राइट स्पोर्ट मानता है वर्ल बैंक का विश्वाथ है कि ग्लोबल हेट विंग्स को अगर कोई चुनोती दे रहा है तो वो भारत है आज दुनिया के कई देशों में बैंकिंग सिस्टिम पर संकट है लेकिन दूसरी तरफ भारत के बैंकों की मजबूती की आज चारों तरफ प्रसंसा हो रही है दुनिया में सो साल में आए सबसे बड़े संकट के बीच भारत ने बीते वर्ष रिकॉर्ड एक्सपोर्ट किया है आज हमारा फॉरेक्स रिजर्ड नई बुलंदिया चू रहा है फ्रेंट्स भारत ग्लोबल गुड के लिए कैसे काम कर रहा है इसका उदारा हमारा डिजिटल स्टेक है आप सभी भारत के फिंटेक रिवलूशन से बली भाती परिचीत है आपको याद होगा जब मैं 2014 में हाँ आया था तब मैंने आप से एक सपना साजा किया था मेरा वो सपना था कि भारत में गरीब से गरीब का अपना बैंक खाता हो आपको गर्व होगा दोस्तों आपको गर्व होगा कि पिछले नव बर्ष में हमने करीब पचास करोर भारतियों के याने करीब 500 मिलियन बैंक एकाउंट खोले हैं और सिर्फ बैंक एकाउंट खोलना ही हमर सफलता हम वहां टकते नहीं हैं इसने भारत में पब्लिक सर्विस डिलिवरी के पूरे एके सिस्टिम को ट्रांस्फॉर्म कर दिया हमने जनदर आप सोचिए इससे एक क्लिक पर एक क्लिक पर करोरों करोरों देशवासियों तक डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर्ट डिबीटी संबव हुआ और आपको और खुशी होगी बीते नव वर्षों में यह आँकड़ा भी आपको बहुत आनंद देगा बीते नव वर्षों में 28 लाद करोर रुपिये यानि 500 बिलियन अस्ट्रेलियन डॉलर से भी जादा सीधे जर्रत बंदों के बैंक एकाउंट में बेजे गए करोना के समय में बहुत से देशों को अपने नागरिकों को पैसे भेजने में मुश्किल आई थी लेकिन भारत उन देशों में था जो एक क्लिक पर यह काम पलकों में तखना था अज दुनिया के 40 प्रतिशत 40 प्रसेंट रियल टाइम डिजिटल पेमेंट्स अकेले भारत में होते हैं आप अभी अभी भारत आए होंगे तो देखाऊगा आज फल, सबजी या पानी पुरी के ठेले हो या फिर चाई की दुकान सब जगए डिजिटल टांजेक्शन हो रहा है साथियों भारत का ये डिजिटल रिवलुशन सिर्फ फिंटेक तक सिमित नहीं है भारत आज़ुनिक व्यवस्ताएं बना रहा है लोगों की इस अफ लिविंग बढ़ा रहा है इसका एक उदारान भारत का डिजी लॉकर है इसमें ड्राइविंग लाइसन्स से लेकर डिग्री और प्रॉपर्टी के पेपर्स तक जो भी सरकार इशू करती हैं वो इस डिजिटल लॉकर में जनरेट होते हैं करीब सेंक्रों तरह के डॉक्यमेंट्स डिजिटल लॉकर में रिफ्लेक्ट होते हैं आपको फिजिकल कॉपी स्टोर करने की जरूत नहीं है बस एक पास्वर काफी है और इससे पंदरा करोड से जाजा एनी वन फिप्टी मिलियन से भी जादा भारती आज भारत के हर कदम हर उप्लग्दियों के बारे में दुनिया जानना चाहती है आज की दुनिया जिस वर्ल ओर्डर की तरफ जा रही है जिन संभावनों को तलास रही है उसमें ये स्वाभाविक भी है भारत हजारों वर्षों की जीवन्त सब्व्यता है भारत मदर अब डेमोक्रिसी है हमने समय के अनुसार खुद को ढाला है लेकिन अपने मूल सिध्धान्तों पर फंडामेंटल्स पर हमेशा ठीके रहे है हम रास को भी एक परिवार के रुप में देखते हैं और विश्व को भी एक परिवार मानते हैं वसुद है उकुटुम गाम और इसलिए जब भारत अपनी G20 प्रेसिडेंसी की थिम तै करता है तो कहता है अपने आदर्सों को जीने का उसका स्वभाव देखिए G20 प्रेसिडेंसी में भारत कहता है बन अर्थ, बन फैमिली, बन फ्यूचर जब भारत बाइस्वीक समुदाय के स्वस्त रहने की कामना करता है तो कहता है वन अर्थ वन हिल्थ भारत वो देश है जिसने कोरोना के संकट में दुनिया के 150 से जादा देशों को उस संकट की घड़ी में दवाईयां बेजी भारत वो देश है जिसने सौ से अधिक देशों को मुत्वेश्क सिन बेज़ कर करोरो करोरो लोगों का जीवन बचाया करोना के समय में आपने भी यहां जिस सेवा भावना से काम किया वही हमारी संस्कृति की विशेस्ता है आज शहीदों के सर्ताज पंचम सिख गुरू स्री गुरू अरजुन देव जी का शहीदी पर्व है हमें गुरु जी के जीवन से सभी की सेवा करने सिख्षा मिलती है गुरू अरजुन देव जी ने ही दसंद प्रणाली शुरू की थी इसी प्रेणा से करोना के दौरान भी कितने ही गुरुदवारों के लंगर ने यहां लोगों की मदद की इसी दोर में कितने ही मंदिरों की रसोई यहां पीडितों के लिए खुल गई आस्ट्रेलिया में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं स्टूडन्स भी बड़ी संख्या में लोगों की मदद के लिए आगे आए विबिन्न सामाजिक संगटनों ने भी इस दोरान बहुत लोगों की मदद की भारतिय कहीं भी रहे एक मानवी यह भाव उनमें समाहित रहता है साथियों मानवता के हीत में ऐसे ही कारियों के कारण आज भारत को फोर्स अफ ग्लोबल गुड कहा जा रहा है जहां कहीं भी कोई आपदा होती है भारत मदद के लिए तयार मिलता है जब भी कोई संकट आता है भारत समाधान के लिए तत्पर रहता है आज चाहे इंटरनेस्टनल सोलर अलाइंस के द्वारा सावर उर्जा का उप्योग बढाना हो चाहे आपसी सहयोग के माध्यम से डिजास्टर रिजिलियन्ट इंफ्रास्रेक्टर तैयार करना हो चाहे इंट्रनेशनल बिग केट एलाइंस को नित्रुत्व देना हो भारत ने हमेशा अलग अलग देशों को एक जूट करने के लिए एक बाइंडिंग फोर्स की तरह काम किया है अभी अभी जब तुर्किये में भूकम ने तबाई मचाई तब भारत ने आपरेशन दोस्त के द्वारा मदद का हाथ बढ़ाया भारत अपने हीतों को सब के हीतों से जोड़ कर देखता है सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास और सब का प्रयास ये हमारी डोमेस्टिक गवर्नेंस का भी आदार है और ग्लोबल गवर्नेंस के लिए भी यही वीजन है साथियों, आज भारत और अस्ट्रेलिया के बीच स्ट्रेजिक पार्टरसिप निरंतर गहरी हो रही है हाल में ही हमने एकोनामिक कॉपरेशन और ट्रेड एगरिमेंट इस सी टी ए एकता साइन किया है अनुमान है, इससे दोनों के बीच ट्रेड अगले पांच बर्स में दो गुने से अधिक हो जाएगा अब हम कॉम्प्रिहेंसिव एकोनोमिक कॉपरेशन एगरिमेंट पर काम कर रहे हैं हम रिजिलियन्ट और रिलाइबल सप्लाइ चेंज का निर्मान कर रहे हैं इससे दोनों देशों के बिजनेस को बल मिलेगा ही दुनिया को भी नया विस्वास मिलेगा आज भारत और आस्ट्रेलिया के बीच कई डारेक्ट फ्लाइट्स है बीते वर्सों में फ्लाइट्स की संख्या बड़ी है आने वाले दिनों में इनकी संख्या और बड़ेगी एक दूसरे की डिग्रियों को माननेता देने को लेकर भी दोनों देश आगे बड़े हैं और इससे हमारे स्टूडेंट्स को बहुत लाब होगा माइगरेशन एंड मोबिलिटी पार्टनर्सिप एग्रिमेंट पर भी सहमती बनी है इससे हमारे स्कील्ड प्रोफेशनल्स के लिए आस्ट्रेलिया आना और यहां काम करना आसान होगा और साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ तो इक गोशना भी करने जा रहा हूँ ब्रिस्पेंट में भारतिय समुदाय की बहुत समय से जो मांग थी अब उसे पूरा किया जाएगा जल्द ही ब्रिस्पेंट में भारत का एक नया काउंसिलेट खोला जाएगा फ्रेंट्स भारत और आस्ट्रेलिया की गहरी होती पार्टनर्शिप मां भारती में आस्था रखने वाले प्रतेग व्यक्ति को सतक्त करेगी आपके पास टैलेंट है अपनी स्कील की ताकत है और साथ ही अपने कल्चरल वेल्यूद भी है इवेल्यूद आपको आस्ट्रेलिया की लोगों के साथ घुल मिलकर रहने में बड़ी भूमी का निभाते है मैं कल ही पापुआ न्यूगिनी से आया हूँ वहाँ मैंने स्थानिय भाषा में तमिल साहित्य तिरुकुरल के अनुवाद का लोकारपण किया ये अनुवाद वहाँ भारतिय मुलके एक स्थानिय गवर्णन ने किया है एक जीता जाकता उदारण है कि कैसे हम विदेश्ट में रहते हुए भी अपनी जड़ों पर गर्व करते रहें जड़ों से जुड़े रहें आप भी यहाँ आस्ट्रेलिया में भारतिय संस्कृति की खुश्मू फैला रहें हैं आप आस्ट्रेलिया में भारत के कल्चरल एम्बेसेडर है भारत के ब्रेंड एम्बेसेडर से है साथियों मैं मेरी बात समाप्त करने से पहले आप से कुछ मांगना चाहता हूँ देंगे आवाज जड़ा दीमी हो गई देंगे पक्ता प्रॉमिस मैं आप से ये मांग रहा हूँ और आप से आगरा करूँगा कि आप जब भी भारत आएं जब भी भारत आएं अपने साथ कोई ने कोई आस्ट्रेलियाई मित्र और उनके परिवार को भी साथ लेकर के आएं इसे उन्हें भारत को समझने का जानने का और ज़्यादा बहतर मोका मिलेगा आप इतनी बड़ी तादाद में आएं लंबे अर्थे के बाद आपको मिलने का मोका मिला आप सब बहुत स्वस्त रहिए खुश रहिए आनन से रहिए एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 भारत बहुत धन्यवाद